हेलो फ्रेंट्स तो आज हम देखेंगे एक ऐसे गोरीला की कहानी जो कि एक बहुत ही फेमस बेसबोल प्लेयर बन जाता है लेकिन जल्दी ही समझ जाता है कि फेम मिलने के भी अपने कुछ नुकसान होते हैं तो ये कहानी है 15 साल की वाई और उसके गोरीला दोस लिंग लिंग की जो अपने दादा जी के साथ मिलकर चाइना में एक सरकस चलाते हैं वाई और लिंग लिंग का रिष्टा बहुत पुराना है और वो दोनों एक दूसरे को भाई बेहन की तरह प्यार करते हैं वाई ने उस से काफी सारे इंसानी वर्ट्स भी सिखाए जिससे लिंग लिंग उसकी हर बास समझता था यही हम उनके दादा जी को देखते हैं जिने बेस्बॉल गेम का बहुत शोक है लेकिन उनमें एक बुरी आदत भी थी वो बेस्बॉल पर बहुत सट्टा लगाते थे और इसी वज गोरिला को बेस्बॉल खेलते थे लोगों में सरकस पोपुलर होने लगा था और इसे और आगे ले जाने के लिए दादा जी एक नए गोरिला लीटिंग को ले आये थे वाई ने उसे ट्रेन करने की बहुत कोशिश की लेकिन जंगली और गुसेल होने के कारण लीटिंग उ वो सरकस को शेर से दूर ले जाती है और उसे फिर से प्रोफिटेबल बनाने पर काम करने लगती है लेकिन प्रोब्लम्स उसका पीछा नहीं छोड़ती और एक दिन लिन नाम का आदमी जिसने दादा जी को लोन दिया था अपने पैसे वापस मांगने आता है अब वाई भल ले जाकर बेसबॉल खिलाना चाता है कुछ जरूरी मेडिकल टेस्ट करवा कर वो लिंग लिंग को ले जाने की तयारी करते हैं लेकिन कोरिया की बेसबॉल ओर्गनाइजेशन के बीओ के चेर्मेन यंग को याइडिया बिलकुर पसंद नहीं आता वो सुंग पर लालची हो होने का इलजाम लगाता है और कहता है कि तुम पहले भी कहीं प्लेयर्स को अपने फाइदे के लिए बर्बाद कर चुके हो लेकिन सुंग को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो लिंग लिंग को दुसान बेर्स नाम के एक टीम में डाल देता है वाई को भी ये सुनकर बहुत खुशी होती है और अपना लोन चुकाने के लिए वो लिंग लिंग के साथ कोरिया पहुंच जाती है सब लोग लिंग लिंग को रिसीव करने आते हैं और उसे एक नया नाम दिया जाता है मिस्टर गो प्रेस कॉनफरेंस में डॉक्टर सुंको गो की रिपोर्ट्स दिखाता है और कहता है कि उसके गुटने में गहरी चोट है लेकिन सुंगु से अपना मुँ बंद रखने को कहता है आगे सुंगु ने अपने घर ले आता है और देखता है कि गो उसके महंगे महंगे पेडो को खराब कर रहा है वाई उससे अपने हिस्से के पैसे मांगती है ताकि वो अपना लोंच चुका सके और ये सुनकर सुंग उसे बाहर स्टेडियम में ले जाता है वहाँ वो बताता है कि तुम सिर्फ एक मिलियन नहीं बलकि सो मिलियन डॉलर कमा सकती हो लेकिन उसके लिए गो को आने वाली गेम्स में खुद को प्रूफ करना होगा अगले बोल से सीधा एक होम रन स्कोर करता है ये देखकर टीम मैनेजमेंट को बहुत कुशी होती है और लोग भी देखते ही देखते उसके फैन हो जाते हैं आगे के कुछ गेम्स में भी गो सबको अपना जलवा दिखाता है और दूसरी टीम सोच में पढ़ जाती है कि आखिरी से कैसे रोका जाए वो लोग रूल्स का फायदा उठा कर चिटिंग पर उतराते हैं और ऐसी बोल्स डालने लगते हैं जिने हीट कर पाना बहुत मुश्किल है लेकिन फिर भी वो गो को हीट करने से नहीं रोक पाते और ऐसा लगता है जैसे गो के पास सुनकी हरचाल का जवा है एक दिन सुनक को पता चलता है कि जापान के दो बहुत बड़े क्लब्स गो को खरीदना चाहते हैं और वो अपने मैनेजर से उन्हें यहां बुलाने को कहता है आगे वाई को सरकस से आया एक पारसल मिलता है और वो देखती है कि लिन ने वहाँ उसके सातियों को बंदी बना लिया है वो उस दिन मैच में जाने से मना कर देती है और लिन की दी हुई एक वीडियो चलाती है उसमें वो देखती है कि लिटिंग ने उन लोगों को बहुत मारा है और लिन उसे धमकी देता है कि अगर जल्दी से वो पैसा लेकर नहीं आई तो वो लिटिंग के साथ साथ उसके बाकी साथियों को भी बेज देगा वो सुंग के घर की तलाशी लेने लगती है कि शायद यहाँ से कुछ पैसा मिल जाए लेकिन इसी बीच उसके हाथ सुंग का साइन किया हुआ एक कोंट्रैक लग जाता है आगे का सीन स्टेडियम का है जहां दुसान ग्रूप के मालिक आज का मैच देखने खुद वहाँ आए है वाई के ना होने से सुंग खुद गो को असिस्ट करने जाता है लेकिन पता चलता है कि उसका ध्यान गेम में बिल्कुल नहीं है गो किसी तरह खेलने की कोशिश करता है लेकिन उसके हास से बैट चूट कर स्टेडियम में बैठे एक आदमे को गायल कर देता है गो भी घबरा कर स्टेडियम की चट पर चट जाता है और रेफरिस मैच को कैंसिल कर देते हैं चेर्मेन तुरंट एनिमल कंट्रोल वालों को बुलाता है और वो लोग एक हेलिकॉप्टर से उसे पकड़ने की कोशिश करते हैं जाल में फसने से गोच हसे नीची गिरने लगता है और ये देखकर लोग यंग से हेलिकॉप्टर को वापस बेजने को कहते हैं आगे हम वाई को देखते हैं जो सुंग से उस कॉंट्रेक के बारे में पूछती है जिसमें 3 लाग डॉलर की टरंजेक्शन के बारे में लिखा है सुंग उसे समझाता है कि ये पैसे सीजन खतम होने के बाद ही उसे मिल सकते हैं लेकिन गोग की हरकतों के बाद उसे ये मुश्किल लग रहा है आगे वो न्यूज में देखते हैं कि कुछ लोग गोग के दुबारा खेलने के अगेंस्ट हैं लेकिन केबियों उन्हें यकीन दिलाती है कि ऐसा इंसिटेंट दुबारा नहीं होगा वाई ये सब देखकर नराज हो जाती है और गोग को खुछ से दूर रहने को कहती है सुन को गोग पर तरस आ जाता है और वो उसे समझाता है कि एड़टाइजमेंट और शो के जरिये वो लोग उसकी रैपोटेशन को सुधार सकते हैं उधर सरकस में हम लिन को देखते हैं जो टीवी पर गोग से रिलेटिट एक निउस देख रहा है तबी टीवी पर एक बेसबॉल आकर लगती है और पता चलता है कि गोग को देखकर लिटिन एग्रेसिव हो रहा है लिन को ये देखकर एक आइडिया आता है और वो लिटिन से दोस्ति करने की कोशिश करता है उसे लगता है कि गोग की तरह लिटिन भी ये गेम खेल सकता है और वो उसे बेसबॉल थ्रो करने की ट्रेनिंग देने लगता है इदर सुंग वाई और गो को एक फैमिली शो मिले जाता है ताकि लोगों को दिखा सके कि वो खतरनाख नहीं है और उसकी पोपलाइटी एक बर फिर से बढ़ने लगती है साथ ही गो अपनी गेम को भी इंप्रूफ करता है जिससे उसकी टीम काफी सारे मैच जीच जाती है लेकिन इसका असर उसकी सिहत पर पढ़ने लगता है एक दिन सुंग का मैनेजर उससे बताता है कि जापान के कलब ओनर्स उससे मिलने यहां आ रहे हैं और पैसो के लालच में चेर्मेन यंग भी अब हमारी तरफ हो गया है सुंग पहले चुनीची कलब के मालिक इटो से मिलता है जो उन्हें 45 मिलियन डोलर का ओफर देता है लेकिन सुंग उन्हें पटा कर ओफर को 100 मिलियन पर ले आता है वाई भी यह सुनकर बहुत खुश होती है और तभी वो देखती है कि गो लड़ खड़ा कर गिर गया है वो कि गो का सीरीज के फाइनल में खेलना बहुत जरूरी है और वो गो को अगले दो मैचों में रेस्ट देने का फैसला करते हैं यहीं एक सीन में हम लिन को देखते हैं जो दूसरी टीम NC की मैनेजर को अपना एक प्रपोजल देने आता है और सुन भी टीवी पर देखता है कि जापान के यो मेरी क्लब का मैनेजर डाइची कोरिया पहुचा है डाइची उन्हें इटो के ओफर का दुगना देने को कहता है लेकिन उसकी शर्थ है कि पहले वो गो का एक मैडिकल चेक अप कराएगा यह सुनकर सुन परिशान हो जाता है और यहाँ वाई भी उस पर गो क की छोट चुपानी के लिए बहुत नाराज होती है तब ही वो देखते हैं कि लिन लीटिंग को भी कोरिया ले आया है जहां वो एंसी के लिए मैचीज खेलेगा और वाई को यह बिल्कुल ठीक नहीं लगता सुन वापस इटो के पास जाता है क्यूंकि उसकी ओफर में किसी मेडिकल चेकप की शर्ट नहीं है और उसे जल्दी से कॉंट्रेक्स साइन करने को कहता है तब ही इटो की नजर लीटिंग पर पड़ती है जो बहुत तेज पीछ कर रहा है और वो सुन से कॉंट्रेक को होल्ट करने को कहता है इधर गो के बिना दुसान की टीम मैची सारने लगती है और ये देखकर फैंस और मैनेजमेंट का गुस्सा बढ़ जाता है टीम मैनेजर सुंग से गो के बारे में पूछता है और कहता है कि अगर वो फाइनल मैच में वापस नहीं आया तो मैं तुम्हें फ्रोड के जुर्म में अंदर करा दूँगा सुंग और वाई ड लाता है कि जल्दी सब ठीक हो जाएगा फाइनल मैच में भी दुसान टीम की हालत बहुत खराब हो जाती है और सबको लगता है कि काश इस वक्त गो यहां होता इधर सुंग देखता है कि इटो लिटिंग को खरीदने वाला है और उसके बहुत समझाने पर भी इटो उसकी दिल कैंसल कर देता है डाइची को भी इस बात का पता चलता है और वो सुंग को एक बार फिर मिलने के लिए बुलाता है वो उनके सामने एक प्रपोजल रखता है कि अगर गो उन्हें मैच जिता दे तो वो अपनी मैडिकल टेस्ट वाली शर्त वापस ले लेगा यहां पता चलता है कि हीट और उसके कलब में पुराना कॉंपिटिशन है और वो किसी भी कीमत पर उससे नहीं हारना चाता इधर ट्रैसिंग रूम में वाई एक डोकुमेंटरी देखती है जिसमें उसकी और गो के पुराने पलो को दिखाया गया है और तब ही सुंग चेर मैन और टीम बचाई थी और ये देखकर वो गो के पास आती है वो कहती है कि तुमने मुझे पहले कभी निराश नहीं किया और मैं जानती हूं कि आज भी तुम मेरा साथ जरूर दोगे गो उटने की कोशिश करता है लेकिन गुटने में दर्द के कारण फिर से लड़कडा जाता है और ये देखकर चेर्मेन और मैनेजर वहां से चले जाते हैं सुंग भी समझ जाता है कि अब सब खतम हो चुका है और एक मिलियन डोलर का चेक देखकर वाई को वापस चाइना जाने को कहता है वो कहता है कि इन पैसों से तुम अपना लौन चुका सकती हो और मैं एक दिन तुम से मिलने वहाँ जरूर आऊंगा वाई ये सुनकर रोने लगती है और तब ही वो देखते हैं कि गो अपने पैरों पर खड़ा हो गया है स्टेडियम में लोगों को गो के आने की न्यूज मिलती है और ये देखकर फैंस के साथ साथ डाइची में भी नया जोशा जाता है इटो अपनी पूरी ताकत से बोल फैंकता है जो गो से मिस हो जाती है और दर्थ के मारे वो नीचे गिर जाता है सब लोग ये देखकर निराश हो जाते हैं लेकिन गो हिम्मत करके फिर खड़ा हो जाता है इस बार भी वो लीटिंग की स्पीड कम काबला नहीं कर पाता और गिरने को देखकर बहुत हैरान होते हैं लेकिन सोचते हैं कि अब वो वाई के इशारों को कैसे देख पाएगा जो उसके ठीक पीछे खड़ी है वाई भी अपना चाबुक नीचे फैंक देती है क्योंकि उसे यकीन है कि गो अपने डिसीजन खुद ले सकता है लीटिंग पूरी त टीको बॉल को दोबारा से जोडना होगा यह सुनकर सुंग अपनी टीम को भागने को बोलता है और वाई भी गो को भागने को कहती है और उनका प्लेयर और गो एक साथ बेस की ओड जंप लगाते हैं एनीच को लगता है कि शहाहद उन्हों ने गो को आउट कर दिया हैकि त कोशिश करती है लेकिन लिटिंग उसके काबू में नहीं आता वो एक बार फिर वाई की ओर जाता है लेकिन सूंग एक गुल्फ कार्ट में बिठा कर उसे ले जाता है लिटिंग कार्ट को पलट देता है और इससे पहले की वाई को कोई नुकसान पहुँचे गो वहां आकर उसे बचा लेता है वाई उसे लीटिंग को जान से मारने से रोक लेती है और कहती है कि ये सब उसी की गलती है इटो और डाइची अपने कॉंट्रेक्स कैंसिल कर देते हैं और चेर्मेन सुंग को अरेस्ट करने को कहता है इधर न्यूज में दिखाते हैं कि लिन को गैर कानूनी लोंस देने के लिए अरेस्ट कर लिया गया है और डॉक्टर्स ने गो का उपरेशन करके उसे बिल्कुल ठीक कर दिया है आगे का के मुताबिक सुंगुन से मिलने आया है एंड सीन में हम लिटिंग को देखते हैं जो कोरिया के एक सुं में कैद है और इसी के साथ हमारी मूवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी पसंद आयो तो प्लीज हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना थैंक यू